तो गाइज जैसा आपको पता है Great Indian Sale Live हो चुकी है तो आइफोन के मामले में बहुत सारी चीजे एक्सपेक्टेबल और बहुत सारी चीजे अनेक्सपेक्टेबल रही हैं तो गाइज बात करते हैं आइफोन 11 की इसका प्राइज सेम का सेम रहा है 37,000 जो कि यह 64GB वेरियंट का तो भाइज इसमें कोई भी हमको डिल देखने को नहीं मिली अब की बार तो बात करते हैं आइफोन 12 मिनी की तो इसका 64 वेरियंट आदा 37,000 का तो बहुती जल्दी भाई वो आउट ओस्टोक हो गया वहीं फलिप कार्ट पर बात करते हैं आइफोन 13 मिनी की 45,000 जो की सैंसी नी बनाता भाई किसी बात का तो बात करते हैं आज की हमारे मेन आइफोन की जिसमें सबसे पहले आता है आइफोन 12 तो इसकी प्राइजिंग निकल के आई है 39,000 जो की कार्ड लगाने के बाद हो जाती है भाई 36,000 और भाई देखते ही देखते है इसकी प्राइजिंग हो गई 40,000 एक तो भाई पहले ही जैदा थी और भाई पांच मिनिट के अंदर इन्होंने प्राइज और भी बढ़ा दी आइफोन यूजर्स को भाई बारी तमाचा मारा गया है इतने प्राइज के साथ वहीं बात करते हैं 128,000 तो भाई 43,000 इसका प्राइज निकल के आया है यहीं पर हम बात करते हैं आइफ 43.500 का पड़ेगा हमको यह डिल गाईज मुझे बहुत ही अच्छी लगी क्योंकि अमेजन ने अब की बार प्राइज नहीं बढ़ाया और भाई फलिपकार्ट ने तो पांदस मिनट के अंदर ही प्राइज बढ़ा दिया वहीं हम बात करते हैं आइफोन 14 की तो इसकी प्रा हो जाता 62,000 का तो गाईज वीडियो के बीच में 14 का प्राइज बढ़ गया जो कि हो गया 55,000 का वहीं सर्प्राइजिंग लिए आइफोन 13 प्रो का प्राइज हमें देखने को मिला 96,000 जो कि बहुत ही अच्छी डिल है 13 प्रो का प्राइज देखने को मिला 1,100,000 वन टीवी है जो कि बहुत ही अच्छी डिल है तो बात करते है आइफोन 14 प्रो की फिलिप कार्ट पे आइफोन 14 प्रो और 14 प्रो मैक्स पे बहुत ही अच्छी डिल देखने को मिली बात करें आइफोन 14 प्रो की इसका प्राइज देखने को मिला 1,400,000 ऐसी अच्छी डिल मिली हमको होती अच्छी डील है तो आज की वीडियो में गाज इतना ही मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए वाई कमेंट में जरूर बताना कि आप कौन सा वाड़ आइपोन मंगाने वाड़े हो तो भाई मैं तो मंगाने वाड़ा हूं आइपोन 13 प्रो आप भी वा लाइक करना और बाई चैनल को सब्सक्राइब जरूर से करना मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए बाई बाई